हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत इंटरेस्टिंग केस करते हैं। तो ये केस है जो टू थाउजेंड सेवनटीन का केस है, पुराना केस है। तो इस केस को देखते हैं ऐसे कि ये जो पेशेंट है ना, इसकी जो मदर है वो ट्रीटमेंट के लिए आती थी, उनको आर्थराइटिस का प्रॉब्लम था, ठीक है। उन तो उनके बेटर होने के बाद इसने भी कहा कि मैंने को इलाज लेना चाहिए। तो इसके साथ प्रॉब्लम क्या था ना कि इसको जो ग्रॉइन रीजन है वहाँ पे ना टीनिया क्यूरिस, तो टीनिया क्यूरिस ऐसा होता है जैसे पॉलीथीन का बैग होता है ना, पॉलीथीन होती है वो पतली कितनी होती है, ट्रांसपेरेंट टाइप का, तो ऐसी स्किन की स्ट्रिप हो जाती है, ऐसी लंबी लंबी स्ट्रिप बन जाती हैं, बिल्कुल पतली, ऐसा लगेगा कि आप छुएंगे तो ये फट जाएगी। तो ऐसे इरप्शंस इसको थे, वो करीब एक साल से ज़्यादा हो गया था इसको, ठीक है। तो मैं उस तरीके का केस पहले लेता था, पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल बेस पर मैं प्रिस्क्रिप्शन करता था, तो ये उस टाइप से ही केस लिया गया था। तो इस पेशेंट ने बताया कि जो जो इसका खाने पीने का रहन सहन का तरीका है वो सारी चीज़ें बताई इसने। जनरली ये हॉट पेशेंट है और स्वीट इसको बहुत पसंद है और जो भी इसने डे, डेटा दिया। तो इनिशियली फिर मैंने पूछा कि इसका आपको टेंशन क्या है, बोला कोई टेंशन नहीं है। तो बोला आप तो इसका इलाज कर दीजिए बस, ठीक है। तो मैंने कहा ठीक है। तो कुछ ऐसे ही यूजुअल मेडिसिन दिया मैंने, तो उससे एक दो उसमें नहीं हुआ। तो पेशेंट से मैंने पूछा कि कोई कभी कोई टेंशन था क्या, तो बोला ऐसा कोई ख़ास टेंशन नहीं था। फिर मैंने पूछा कि, तो वो थोड़ा हेजिटेट होते हुए बोला कि कोई ख़ास टेंशन नहीं है। तो मैंने कहा कि मुझे आप क्लियर बताएंगे तो मुझे समझेगा। तो ये पेशेंट बताना नहीं चाह रहा था मुझे कोई भी चीज़। तो मैंने पूछा कि बोला आ, मैंने पूछा कि शादी का क्या हुआ, शादी हो गई क्या? तो बोला हाँ शादी हो गई, लेकिन 2017 में ही इसका डाइवोर्स हो गया। मैंने कहा क्या वजह थी? तो इस पेशेंट ने बोला कि डाइवोर्स की वजह थी कि उसकी जो वाइफ थी वो किसी और लड़के के साथ अफेयर था उसका, ठीक है। जब इस बा इस बंदे को ये बात पता चली तो उसने उस लड़की को डाइवोर्स, उस लड़की से डाइवोर्स ले लिया, इसने ले लिया डाइवोर्स कि उसको ऐसी लड़की नहीं चाहिए, ठीक है। और उसके बाद से उसका बहुत मूड अपसेट हो गया और वो उस उस इंसिडेंस को वो बंदा सुनना ही नहीं चाहता था, इवन उसका नाम भी लेना नहीं चाहता था, इवन उस इंसिडेंस के ऊपर वो बात भी नहीं करना चाहता था। इतना ज़्यादा हेट्रेट था, इतना ज़्यादा गुस्सा था उसके मन में, ठीक है। तो मैंने पूछा कि और कोई ऐसा इंसिडेंस, तो बोला उसने हाँ कि एक बार क्या हुआ था, मुझे गुस्सा तो आता है, बहुत ज़बरदस्त आता है, और एक बार मैंने कहा इंसिडेंस बताओ अपना, तो कोई उसने बताया कि हाँ कोई ऐसा इंसिडेंस है कि जिसमें एक बार की बात है जिसमें उसकी जो सिस्टर, उसकी जो फ्रेंड्स हैं, फ्रेंड सर्कल में जो उसकी किसी एक फ्रेंड की बहन है, उसको किसी ने उसको गालियाँ बक दी।
गालियों से किसी तरीके से मिसबिहेव किया उसको। तो इसने और इसके दोस्तों ने उसको दौड़ाकर पीटा, भगाकर पीटा, पीछा करके उसको जब तक पीटा नहीं तब तक दम नहीं लिया और बहुत मारा उस बंदे को जिसने इसको गालियाँ दी थी, इनकी जो सिस्टर लगती है, ठीक है। तो उसने बोला कि मुझे ये सब बातें पसंद नहीं होती और इस बेस पे मैंने उसको मेडिसिन दिया था। तो इसको हम एनालिसिस करते हैं कि ये पेशेंट किस तरीके का है। तो इम्पोर्टेंट है यहाँ पर कि आप देखिए, पेशेंट सबसे पहले तो जो ऑब्जर्वेशन में समझ में आ रहा है कि पेशेंट ये सीक्रेटिव है, ठीक है, बताना नहीं चाहता कोई अपनी बात। तो पहला पॉइंट हमारी समझ में आया सीक्रेटिव। दूसरा एंगर वायोलेंट है इसके अंदर, ठीक है। एंगर में इतना कि मारता है, पीटता है, तो और लेकिन मारना पीटना क्यों? क्योंकि इनजस्टिस के not support में है ये बंदा, क्योंकि ये बातें गलत हैं कि आपने किसी की सिस्टर को गालियाँ दी और वो बात इसको जमती नहीं है, इनजस्टिस के not support, ठीक है। दूसरा रूब्रिक। तीसरा रूब्रिक आपको लेना है कि ये बंदा बदले की भावना रखता है, ठीक है, मतलब उसने ऐसा किया तो मैं बदला लूँगा, मारूँगा उसको मैं, ठीक है। तो मेलिशियस एंगर विथ, गुस्से के साथ, तभी तो उसने जाके पीटा उसको। अब उसने बोला कि जो उस लड़की ने इसके साथ किया, तो वहाँ से इसका शुरू होता है एलिमेंट फ्रॉम डिसअपॉइंटमेंट, ठीक है। वो कभी नहीं चाहता था कि उसकी वाइफ ऐसी और उसकी वाइफ ऐसी निकल गई, तो ये कहलाता है एलिमेंट फ्रॉम डिसअपॉइंटमेंट। और उसके दिमाग पर वो बातें रेगुलर चलती रहती हैं, dwells past on disagreeable occurrence, ठीक है। हेट्रेटेड है ये बंदा, एंगर वायोलेंट है, सीक्रेटिव है। तो ये सारी चीज़ें मिलाने के बाद एक ही मेडिसिन आती है। अभी इनको मेलिशियस एंगर विथ को छोड़ देंगे तो आप स्टेफिसेग्रिया और हम ये सब मेडिसिन आएंगी। तो मेलिशियस एंगर विथ में अकेला रह जाता है नेट्रम्यूर इन सब रूब्रिक के साथ। तो नेट्रम्यूर स्टेफिसेग्रिया में भी सेम चीज़ें, इनजस्टिस के not support और hatred, anger violent, brooding past disagreeable occurrence, लेकिन वो कवर्ड आइज है, वो मारता नहीं किसी को, ठीक है। तो क्या होता है, वो डरपोक होता है, लेकिन नेट्रम्यूर ऐसा नहीं होता। तो ये मेलिशियस एंगर विथ, ठीक है। तो नेट्रम्यूर को 200 के वीकली डोजेस दिए थे उसको, और उसके बाद आज पाँच साल हो गया, आज तक उसको टीनिया क्यूरेस जैसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो नेट्रम्यूर जनरली सीक्रेटिव पेशेंट होते हैं। मैंने बहुत सारे पेशेंट को देखा है, अपनी क्लिनिक पे ऑब्जर्व किया है, बहुत सीक्रेटिव होते हैं और जनरली आपसे आई टू आई कॉन्टैक्ट मिला के बात नहीं करेंगे। यदि किया भी तो कोई जब ऐसा पॉइंट आ जाएगा जहाँ पे उनकी वीकनेस दिख रही है तो वो अपनी आंख इधर उधर कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि वो काफ़ी डिग्निफाइड बंदे होते हैं, अपने आप को एक डिग्निफाइड समझते हैं, इसीलिए वो नहीं चाहते कि मेरी कोई वीकनेस किसी के सामने आए। और यदि वीकनेस आ जाएगी तो लोग उसको पीटिट करेंगे, उसके ऊपर सहानुभूति दिखाएँगे, और जो उसको फियर ऑफ़ पीटेड बीइंग में है, जो उसको बिल्कुल पसंद नहीं आता कि लोग उसके ऊपर सहानुभूति दिखाएँ। ठीक है? तो ये जो बंदा था नेट्रम म्यूर का बंदा था नेट्रम म्यूर के डिफरेंट डिफरेंट सेट्स में आपको मिलेंगे। और तो ये जो पेशेंट है नेट्रम म्यूर से परफेक्टली ओके हो गया था। तो ये केस था नेट्रम म्यूर का। Thanks you thanks for watching.